पले बढ़े। कैसे हुआ होगा पता नहीं। हम उनको जन्मजात देशभक्त कहते क्योंकि बहुत छोटे थे, प्राइमरी स्कूल में थे। उस समय से ऐसा दिखता था। विक्टोरिया रानी के राज्यारोहण समारंभ की जुबिली भारत में हुई। ब्रिटिशों का राज्य था तो सभी स्कूलों में वगैरह कार्यक्रम होने अनिवार्य थे। वो हुए, इनके भी स्कूल में हुआ। ये तीसरी क्लास में पढ़ते थे और उस निमित्त मिठाई बांटी गई। तो उस मिठाई को लेकर इन्होंने कचरे में फेंक दिया। इसलिए शिक्षक ने उनको पूछा कि तुमको मिठाई अच्छी नहीं लगती, कूड़ेदान में फेंक दी। तो इन्होंने उत्तर दिया कि हमारा अपना राज्य छीनकर हमको गुलाम बनाने वालों के राज्यारोहण समारोह की मिठाई हमारे लिए मिठाई कैसे हो सकती, और ये दिन हमारे लिए उत्सव का दिन कैसे हो सकता है, ये तो शोक का दिन है। अब प्राइमरी स्कूल में पढ़ने की अवस्था में से इस प्रकार के विचार विश्व में ये बालक रहता था। ये उनका मेंटल मेकअप जन्म से कैसा था, ये बताने वाली बात है। और इसलिए आगे कठिन परिस्थिति में उनको पढ़ना पड़ा, क्योंकि 11 साल के थे तब उनके माता-पिता एक ही दिन उनका देहावसान हो गया। प्लेग की बीमारी नागपुर में चल रही थी, तो उनकी सेवा में दोनों लगे थे, तो उनको भी प्लेग हो गया और एक ही दिन दोनों का देहांत हो गया। घर में कमाई का कोई साधन नहीं, अत्यंत दरिद्री अवस्था में अपनी पढ़ाई को पूरा करना पड़ा। परंतु सब कालावधि में डॉक्टर हेडगेवार के जीवन में, जो आगे चल के डॉक्टर बने, दो बातें नहीं छूटी। एक, अपनी पढ़ाई में हमेशा अपने विद्यालय के पहले 10 बच्चों में आना, और दूसरी बात, देश के लिए जो कोई प्रयास चल रहा हो उसमें तन मन धन पूर्वक, धन तो पास में नहीं था, तन मन पूर्वक सहभागी होना। तो सार्वजनिक जीवन की दीक्षा बचपन से ही उनके जीवन में प्रवेश कर गई। आगे चल के वंदे मातरम आंदोलन चला। उस वंदे मातरम आंदोलन को और नागपुर के विद्यालयों में संगठित करने का काम करने वाले अग्रणी टोली में डॉक्टर हेडगेवार थे। तो स्कूल इंस्पेक्शन के लिए इंस्पेक्टर जब आता था तो प्रत्येक क्लास में उसका स्वागत वंदे मातरम की घोषणा से होता था। तो स्वाभाविक उस समय की सरकार बिफर गई, नागपुर के सारे स्कूल उन्होंने बंद कर।